रोमन साम्राज्य के बारे में एक ये इंट्रोडक्टरी अभी तक हमने चर्चा की कि रोमन साम्राज्य है क्या, कहाँ स्थित है, उसके कुछ मूलभूत ढांचों को राजनीतिक, सामाजिक और भौगोलिक ढांचे को समझने के बाद अब हम बढ़ते हैं अपने मूल विषय पर कि रोमन साम्राज्य की स्थापना और उसका इतिहास, उसका रोमन साम्राज्य का आरंभिक इतिहास। रोमन साम्राज्य मोटे तौर पर देखा जाए तो उसको हम दो चरणों में देख सकते हैं। दो चरणों में साम्राज्य को, टू स्टेजेस, जिसमें पहला स्टेज कहलाएगा पूर्ववर्ती साम्राज्य, पूर्ववर्ती चरण, और दूसरा कहलाएगा परावर्ती चरण, यानी बाद का। तो पूर्व चरण और बाद के चरण के बीच में एक काल आता है जो तीसरी सदी का समय है, यानी 200 से 300 के आसपास का समय। और इस काल में हम इसे बीच में रखकर दो भागों में विभाजित करते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो तीसरी सदी के मुख्य भाग तक अवधि को पूर्ववर्ती और बाद के भाग को परावर्ती, ऐसा हम कह सकते हैं। दूसरे शब्दों में, संक्षिप्त में, यहाँ के इतिहास को हम दो भागों में पढ़ेंगे और दो भागों के बीच के एक काल है जो थोड़ा सा अलग है, इसके बारे में हम अलग से समझेंगे। तो रोमन साम्राज्य के प्रारंभिक इतिहास के तहत रोमन साम्राज्य ऐसे क्षेत्र या संस्कृतियों का मिला जुला रूप था जो मुख्यतया सरकार की एक साक्षी प्रणाली द्वारा एक दूसरे से जुड़े हुए थे, एक साथ जुड़े थे। इसमें अनेक भाषाएँ बोली जाती थी। साम्राज्य इतना विस्तृत था, इतना विस्तार का था कि भाषाएँ बहुत थी, कई भाषाएँ बोली जाती थी और प्रशासन में मूलतः यूनानी और लैटिन भाषा, जिसे हिंदी में लातिनी भाषा बोलते हैं। यूनानी भाषा का उस क्षेत्र में ज़्यादा था बो, बोलबाला जो इस साम्राज्य के पूर्व में था, एशिया की तरफ के क्षेत्र में, यूनान के तरफ के क्षेत्र में यूनानी भाषा, और जो पश्चिमी यूरोपीय हिस्सा है जहाँ रोम था, उस सभ्यता का केंद्र, वहाँ पर लातिनी भाषा बोली जाती थी।
ये प्रशासन में द्विभाषी वो चलता था और इस प्रकार दोनों टुकड़ों को, साम्राज्य के दो जो मुख्य टुकड़े थे, पश्चिमी और पूर्वी, इनको एकीकृत करने का काम इन दो भाषाओं के प्रशासनिक उपयोग के माध्यम से किया गया। जो लोग साम्राज्य में रहते थे, वे सब लोग एकमात्र, यानी शासक यानी शासक की प्रजा थे। एक ही राजा होता था और सब लोग उसकी प्रजा माने जाते थे, चाहे वे कहीं भी निवास करते हों, चाहे वो पूर्वी क्षेत्र में हों, पश्चिमी क्षेत्र में हों, या मिस्र के आसपास के हों, या ऊपर की तरफ़ हों, उत्तर की तरफ़ हों, सभी लोग एक शासक में विश्वास करते थे और रहते कहीं भी हों, भाषा कुछ भी हो, शासक उनका एक था। रोम जो शहर है, जैसा मैंने पूर्व में बताया, कार्थेज। कार्थेज शहर की स्थापना लगभग 800 ईस्वी में हुई थी। रोम जो है वह उससे पहले ही स्थापित हो चुका था। ये टाइबर नदी जो आप देख रहे हैं, जो इटली में है, इस टाइबर नदी में स्थित, इसके दक्षिण में, और लैटियम नाम के ज़िले का एक हिस्सा था। तो जब रोम की बसाहट शुरू हुई तो वह स्वयं किसी एक ज़िले का हिस्सा था और 1000 ईस्वी पूर्व में यहाँ बसाहट शुरू हुई, यानी आज से 3000 वर्ष पूर्व लगभग रोम की स्थापना का काल हम मान सकते हैं। और ये लैटियम शहर से लेकर ही यहाँ की जो भाषा मैंने पहले बताया, लैटिन कहलाई। पहले ये भाषा लैटिन, लैटियम से ही थी और वहाँ के लोगों की ये मुख्य भाषा थी। जहाँ तक रोम की खुद की भौगोलिक संरचना का सवाल है, नदी के पास स्थित, लेकिन एक ऊँची पहाड़ और बल्कि सात पहाड़ियों पर। रोम एक ऊँची पहाड़ी पर और सात पहाड़ियों से था और इस क्षेत्र के अन्य नगरों की अपेक्षा वो ज़्यादा ही महत्वपूर्ण था। रोम का जो विकास हो रहा था वो ज़्यादा तीव्र था और उसका कारण था कि नदी के किनारे स्थित होना, वह भी टाइबर नदी जो एक बहुत महत्वपूर्ण नदी थी। इतने बड़े साम्राज्य में विभिन्न भाषाई लोग, विभिन्न तबके के लोग और विभिन्न श्रेणी के लोग रहते थे, उसी प्रकार धर्म भी अलग-अलग थे। जो सभ्यता या जो संस्कृति, जो साम्राज्य तीन महाद्वीपों में फैला हुआ है, निश्चित रूप से वहाँ पर धार्मिक विभिन्नता तो रहेगी ही, लेकिन समय के साथ इस क्षेत्र का ईसाईकरण प्रारंभ हुआ, साम्राज्य का ईसाईकरण प्रारंभ हुआ। चलिए अब हम पुनः इंट्रोडक्टरी प्रस्तावना के रूप में रोम की शासन प्रणाली को भी समझने की कोशिश करें कि इसकी शासन प्रणाली कैसी थी। क्योंकि काल जो है रोमन सभ्यता का वो लगभग 500-600 वर्ष का है और बहुत फैला हुआ था, तो जितनी इसकी सीमाएँ फैली हुई थी उतने ही इसकी सीमाओं में विरोधी भी थे। स्वाभाविक है, आप देख सकते हैं कि कितनी सारी सब कितनी सारी सभ्यताओं ने उसके आसपास जन्म लिया और आई और चली भी गई। यही हश्र रोमन सभ्यता का भी हुआ। उसकी रोमन सभ्यता बनी रही, लेकिन जो शासन प्रणाली थी उसमें लगातार उतार चढ़ाव आया, बार बार परिवर्तन हुआ। समय के साथ साथ उसमें कुछ नए नए प्रयोग हुए, नई बातें जोड़ी गईं, पुरानी चीज़ें हटाई गईं, या नया पुराना ना कहें तो बेहतर होगा कि जो शासन व्यवस्था में जो संस्थाएँ थीं, चाहे राजा के रूप में, मंत्रियों के रूप में, सेनेट के रूप में, जनतंत्र के रूप में, गणतंत्र के रूप में, ये जो संस्थाएँ थी, इनका प्रभाव, इनका प्रकार, इनका रूप बदलते रहा और कई उतार चढ़ाव। शुरू में तो यहाँ राजतंत्र था। बड़ी सीधी बात है कि शुरू में पूरे विश्व में जब राज्य बना, शुरुआत राज्य से हुई, गाँव, फिर उसके बाद शहर, फिर शहर के बाद राज्य, तो राजतंत्र आया। एक छत्र सम, जो शासन होता था वो राजा का होता था। यहाँ पर थोड़ा सा अंतर यह था कि राजतंत्र में राजा था, उसके साथ ही एक सभा होती थी और एक सेनेट होता था। सभा क्या थी? सभा यानी उस क्षेत्र के सभी लोग उसमें शामिल थे, सभी नागरिक, सभी पुरुष नागरिक। कैसे, कौन लोग? पुरुष नागरिक। मतलब इशारा इस बात की ओर है कि महिलाओं को राजनीतिक गतिविधि में थोड़ा सा दूसरा स्थान था, सभा का वे अंग नहीं थी, याद रखेंगे, क्योंकि यह बात आपको वहाँ की सामाजिक व्यवस्था की ओर इशारा करती है।
और कौन से नागरिक इसमें सभा के सदस्य अपने आप माने जाते थे? वे लोग जो सैनिक बनने के पात्र थे, सैनिक बनने की योग्यता रखते थे, वही सभा के सदस्य रहते थे। तो सभा एक आम बैठक की व्यवस्था होती थी, कहलाती थी, जिसमें सभी लोग रहते थे। वे सभी लोग जो सैनिक बनने के लिए योग्यता रखते थे। अब सेनेट क्या है? पहला तो राजा, दूसरा सभा, तीसरा सेनेट। सेनेट में विभिन्न कुलों के जो मुखिया होते थे, नेता होते थे, ये लोग शामिल रहते थे। सेनेट एक छोटी संस्था होती थी और चूँकि इसमें सब जगह के मुखिया रहते थे तो ये बड़ी शक्तिशाली होती थी, बड़ी ताकतवर संस्था होती थी, क्योंकि मुखिया लोग जहाँ हो तो उन्हीं का बोलबाला चलेगा। आगे चलकर तो क्या हुआ कि कुल के मुखियाओं के अलावा अमीरों को भी, प्रभावशील लोगों को भी और उसके साथ ही जनसाधारण से भी कुछ लोगों को इसमें लिया जाने लगा। यानी सेनेट का भी दायरा थोड़ा बढ़ा, पर निश्चित रूप से फिर भी यह सीमित था। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व मतलब लगभग 500 बीसी, लगभग 500 वर्ष इस, इस 500 ईस्वी पूर्व, यानी आज से लगभग ढाई हजार वर्ष पहले यहाँ गणतंत्र की स्थापना हुई। ये एक बहुत अहम परिवर्तन का दौर। मैंने शुरू में बताया राजनीतिक उतार चढ़ाव यहाँ बहुत हुए। राजतंत्र से शुरू हुई व्यवस्था, सभा, सेनेट और उसके बाद गणतंत्र में बदल गई, रिपब्लिक में बदल गई। और वह भी कब? आज से लगभग ढाई हजार वर्ष पहले रोमन सभ्यता में रिपब्लिक शब्द आया, गणतंत्र आया। रोम के गणतंत्र की जो शासन व्यवस्था थी उसमें दो काउंसिल होते थे, काउंसल। और ये दो काउंसिल होते थे वो सीनेट और सभा के द्वारा चुने जाते थे, सेनेट और सभा के द्वारा चुने जाते थे। इसका अर्थ क्या हुआ? राजा का इसमें कोई योगदान नहीं था इनके चयन में। काउंसलर मतलब क्या होता है? काउंसलर मतलब एडवाइस देने वाला। तो दो काउंसलर का जो चयन होता था, इनके चयन में राजा का योगदान नहीं, सेनेट और सभा यानी जनता और जनता के प्रतिनिधि, इनके द्वारा काउंसलर का चयन किया जाने लगा। और ये गणतंत्र की ओर इशारा है, गणतंत्र की बढ़ती ताकत का इशारा है। ये जो काउंसिल होते थे, इनका चुनाव सभा के द्वारा दो वर्ष में होता था, यानी काउंसिल लोग दो वर्ष के लिए चुने जाते थे और इनका जो कार्य क्षेत्र होता था, पहला सेना का नेतृत्व करना और दूसरा कानून को लागू करना और तीसरा न्याय देना। कार्य क्षेत्र की यदि बात करें काउंसिल की तो बड़ा स्पष्ट था, सेना, सैनिक नेतृत्व, न्याय और तीसरा कानून को लागू करना। यानी एग्जीक्यूटिव भी थे, जुडिशरी भी थे और आर्मी के हिस्सा भी थे। ये कहलाते थे काउंसलर। और किनके द्वारा चयन? चयन होता था सभा और सेनेट के द्वारा, यानी जनता और जनता के प्रतिनिधियों के द्वारा। शासन व्यवस्था, भौगोलिक स्थिति और थोड़ा सा इतिहास उसका जानने के बाद अब हम थोड़ा बढ़ते हैं उन लोगों के बारे में जानने के लिए जिन्होंने रोमन सभ्यता, रोमन साम्राज्य, रोमन एम्पायर को वह बनाने में, इस ऐसा बनाने में योगदान दिया जिसके लिए आज हम उन्हें जानते हैं और इस इनको पढ़ते हैं, जिसके कारण रोमन सभ्यता इतनी विकसित हुई कि वो वर्तमान यूरोप, आधुनिक यूरोप के सभ्यता का एक तरीके से प्रिकर्सर मानी जा सकती है। उसकी शुरुआत वहाँ से देखी जा सकती है। और इसमें सबसे पहले जो रोमन सम्राट आए उसकी शुरुआत हम पहली शताब्दी ईस्वी पूर्व से करते हैं। पहली शताब्दी ईस्वी पूर्व यानी 100 बीसी के आसपास, यानी आज से 2100 वर्ष पूर्व के आसपास रोम निवासियों ने यूनान और एशिया माइनर पर कब्जा किया। अब देखिए नक्शे में यूनान कहाँ है? मेडिटेरेनियन के पूर्व में, भारत से निकट। आगे भारत का जिक्र भी आएगा इसी क्षेत्र से। अभी ही बता दूं, इसी क्षेत्र से सिकंदर महान भारत आए थे। और एक समय ऐसा था जब यहाँ के एक सम्राट ने भारत पर कब्जा करने की योजना बनाई थी और यदि वो सफल होता तो भारत भी किसी समय, भले ही कुछ वर्षों के लिए, इस महत्वपूर्ण ग्रीको रोमन सिविलाइजेशन का हिस्सा बनता और शायद भारत का इतिहास थोड़ा सा दूसरा होता। ये तो हम बाद में जानेंगे और, और अवश्य पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल ये जान लें कि लगभग 100 बीसी के आसपास रोम के शासकों ने एशिया माइनर और उसके आसपास जो दूसरा कुछ क्षेत्र है यूनान, इस पर कब्जा कर लिया। और साथ ही दक्षिण में देखिए मिस्र लिखा हुआ है, मिस्र यानी इजिप्ट, इजिप्ट जिसकी राजधानी कैरो है, तो इजिप्ट पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया। और इस प्रकार देखिए रोम कहाँ है, दूसरी ओर वहाँ पे एशिया माइनर कहाँ है, यूनान कहाँ है, और दक्षिण में आपका इजिप्ट है। इस पर उन्होंने, इजिप्ट उत्तरी अफ्रीका का बहुत ऊपरी हिस्सा है। रोम में बार बार युद्ध हुए बार बार उसका जो जोग्राफिकल क्षेत्र है बदलते रहा और इस बारंबार युद्ध के कारण इसका दो परिणाम हो सकता था। या तो सेना पूरी तरह समाप्त हो जाती और या सेना का वर्चस्व बनता। और हुआ यही कि बारंबार युद्ध के कारण, बारंबार युद्ध की महत्ता, बढ़ती महत्ता के कारण सेनापतियों का, सैनिकों का वर्चस्व सतत रूप से बढ़ता रहा। बारंबार के युद्ध ने आखिर सेना और सेना से जुड़े हुए लोगों को ज़्यादा ताकतवर क्यों बना दिया? इसलिए कि इन लोगों को, सैनिक लोगों को, सेना से जुड़े हुए लोगों को ये अनुभूति हो गई थी कि जो पूरा समाज है, उनके लिए हम बहुत अहम हैं। हम पर उनकी काफ़ी निर्भरता है। और इस अनुभूति के कारण धीरे धीरे इनकी जो राजनीतिक ताकत है, जो राजनीतिक शक्ति है, वो बढ़ती चली गई। अब जब एक तराजू की बात करें तो सत्ता परिवर्तन जब होता है तो एक की सत्ता, एक की शक्ति यदि बढ़ती है तो दूसरे की शक्ति में ह्रास होता है, गिरावट होती है। और वही यहाँ हुआ कि जैसे जैसे सैनिकों की राजनीतिक सत्ता बढ़ने लगी, उनका वर्चस्व जैसे जैसे बढ़ने लगा, उनका प्रभाव जैसे जैसे बढ़ने लगा राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, सभा का जो ज़ोर था, सभा का जो दम था, वो धीरे धीरे क्षीण होता गया, कमज़ोर होता गया। उसमें आ, उसमें एक तरीके से गिरावट आने लगी। और सभा क्या थी? जनता की आ, जनता की गैदरिंग की जगह थी, जनता के प्रतिनिधि जिसमें रहते थे। दूसरे शब्दों में गणतंत्र को इस लगातार युद्ध के कारण चोट पहुँचने लगी। रिपब्लिक्स को इस लगातार युद्ध के कारण एक तरीके से आ, नुकसान होने लगा। और सेनापति जो हैं वे अब ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए। सेनापति यानी सेना का मुखिया, एक तरीके का ऑटोक्रेट, एक तरीके का तानाशाह। जो जगह जीती गई थी इन लोगों के द्वारा, इन सेनाओं के द्वारा, खासकर एशिया माइनर और पूर्वी एशिया में, पूर्वी हिस्से में, दक्षिण में, मिस्र में, इन जगहों, जीती हुई जगहों के लोगों को पश्चिमी क्षेत्र के, रोम के आसपास के जो लोग थे, उन्होंने दास बना लिया। उन्होंने उनको पकड़ा, अपने यहाँ लाए ऐसे लाखों लोगों को और इनको अपना दास बना लिया, गुलाम बना लिया। इसीलिए रोम के समाज में दो ही तरीके, दो ही श्रेणी के लोग रहे, या तो स्वामी और या दास। क्यों? क्योंकि दासों की संख्या भी बहुत थी, बहुत बड़ा क्षेत्र जीता था और उस जीते हुए क्षेत्र से लाए गए लोगों को इन्होंने अपना गुलाम बना लिया था। तो स्वामी और दास ये दो ही वर्ग समाज में उनके रोमन समाज में थे। दासों की जो स्थिति थी, जैसा कि अन्य क्षेत्रों में होता है, दास दास ही होते हैं, दयनीय और शोचनीय स्थिति। लेकिन कितने समय तक इनका शोषण, इसका भी एक समय आता है। Every dog has his day, हर एक का एक दिन होता है। और वही बात यहाँ भी थी। दासों ने भी धीरे धीरे विरोध करना शुरू किया, विद्रोह करना शुरू किया और प्रतिरोध करना शुरू किया। 73 ईस्वी पूर्व, तिहत्तर ईस्वी पूर्व, अर्थात तिहत्तर बीसी में इन्होंने एक तरीके से एक बड़ा विद्रोह किया और इस विद्रोह का जो नेता था वह था स्पार्टकस। स्पार्टकस याद रखेंगे, स्पार्टकस दास विद्रोह का नेता था, मुखिया था। दुर्भाग्य से दासों के इस विद्रोह को कुचल दिया गया, दबा दिया गया, क्योंकि दास निहत्थे एक तरीके से, बनाम सेना जो पूरी तरह से सक्षम थी, निपुण थी, कुशल थी, उसने बड़े-बड़े क्षेत्रों पर विजय पाई थी, कई साम्राज्यों को पराजित करते रही थी। ऐसी सेना के सामने ये दास कैसे ठहरते, तो वे पराजित हो गए। लेकिन ये जरूर हुआ कि दासों का प्रतिरोध एक मुद्दा बन गया। दासों के विद्रोह के दमन के बाद ये जो सत्ता है, जो वहाँ की राज सत्ता थी, इसको लेकर जो दो तबके थे उनके बीच में ही झगड़ा शुरू हो गया। जो सेनापति दो थे, एक का नाम जूलियस सीजर और दूसरे का नाम पॉम्पी। ये सेनापतियों के बीच में ही झगड़ा हुआ, तनाव बढ़ा, दुश्मनी बढ़ी। तो ये दास विद्रोह के कुचलने के बाद सत्ता पाने के लोभ में, बढ़ी हुई सत्ता पाने के लोभ में, इन दोनों के बीच में जूलियस सीजर और पॉम्पी के बीच में तनाव बढ़ता गया और अंत में जूलियस सीजर, जो एक बहुत महान सेनापति था, जूलियस सीजर पर प्रसिद्ध पुस्तकें भी लिखी गई हैं, उसकी बहादुरी को लेकर एक महान सेनापति, एक बड़ा योद्धा।
और सेनापति और योद्धा होने के साथ साथ वो बड़ा चालाक था। राजनीतिज्ञ के रूप में भी सामान्यतः सेनापति जो हैं वो कूटनीति नहीं समझते, राजनीति नहीं समझते, पर यहाँ जूलियस सीजर की खासियत ये थी कि उसमें राजनीतिक समझ भी थी, राजनीतिक बुद्धि भी थी और साथ ही साथ एक बड़ा अच्छा प्रशासक भी था। परिणाम क्या हुआ कि उसने पॉम्पी को बुरी तरह पराजित किया। अपनी राजनीतिक सूझबूझ, सैनिक कौशल और प्रशासकीय गुण के बल पर पॉम्पी और जूलियस सीजर के बीच की लड़ाई में जूलियस सीजर विजयी रहा और पॉम्पी को बुरी तरह पराजित करके उसने अपनी सत्ता अपने हाथ में ली। सेनेट को पूरी तरह से अपनी तरफ़ मिला लिया और इस प्रकार एक तरीके से तानाशाह बन गया। सेनापति तो था ही, एकमात्र सेनापति था। उसके साथ ही राजनीतिक सत्ता भी अब उसके हाथ में आ गई, क्योंकि सभा लगभग समाप्त हो चुकी थी, सभा लगभग निष्क्रिय हो चुकी थी। और जहाँ तक सेनेट की बात थी, सेनेट क्या था मैंने आपको बताया। सेनेट में ऐसे आ, ऐसे लोगों का एक, ऐसे लोगों की सभा थी, ऐसे लोगों की एक मंडली थी जिसमें विभिन्न कुलों के मुखिया, धनाढ्य वर्ग के लोग, अमीर लोग और प्रभावशाली लोग रहते थे। इसको उसने अपनी तरफ कर लिया और कोई इसमें विशेष उसको प्रयास नहीं करना पड़ा, क्योंकि जूलियस सीजर की सैनिक ताकत, राजनीतिक चतुराई और कूटनीतिक कौशल के सामने सेनेट वैसे ही सरेंडर कर दिया, उसने अपने को समर्पित कर दिया। और इस प्रकार सेनेट को अपनी तरफ मिलाने के बाद न सभा उसके विरोध में, न सेनेट उसके विरोध में, सेना का तो मुखिया था ही और दासों को पहले ही दमन कुचल दिया जा चुका था। तो अब समाज के सभी वर्ग उसके अंतर्गत थे और ऐसे में जूलियस सीजर एक तानाशाह के रूप में सामने आया। कुछ समय पश्चात जूलियस सीजर का वही हश्र होना था जो हर तानाशाह का होता है, क्योंकि तानाशाही मतलब एक छत्र साम्राज्य, तानाशाही मतलब किसी भी तरह का विरोध नहीं, और विरोध करने वालों को पूरी तरह से कुचल देना, समाप्त कर देना, चाहे हत्या करके, चाहे उनको जेल में डाल के, चाहे ऐसे में प्रतिक्रिया तो होती ही है।
कब तक आप विरोध की आवाज़ को दबाए रख सकते हैं? इतिहास बताता है कि जब जब विरोध की आवाज़ को ज़्यादा दबाने की कोशिश की गई तो उसने प्रतिक्रियात्मक रूप से काउंटर विद्रोह शुरू किया। और यही यहाँ पे भी हुआ कि कुछ काल के बाद जूलियस सीजर की उसी के विरोधियों ने हत्या कर दी, जिसके साथ जूलियस सीजर ने पूर्व में कड़ुआ बर्ताव किया था, दुर्व्यवहार किया था। वे लोग तो मौके की ताक में थे और इस प्रकार जूलियस सीजर तानाशाह की हत्या कर दी गई। वैसे तो जूलियस सीजर की हत्या के बाद राजसत्ता जो है, उसके दो मित्रों के पास गई, जिनका नाम था एंटनी और लैपिडस। एंटनी और लैपिडस उसके मित्र थे तो ऐसा मान सकते हैं कि जूलियस सीजर नहीं तो सत्ता उसी के मित्रों के पास ही गई, यानी कोई विशेष अंतर नहीं हुआ, लेकिन उसके साथ ही उसका भाई का पोता भी था एक, ऑक्टेवियन। क्या नाम था? ऑक्टेवियन। तो इस प्रकार ये सत्ता तीन लोगों के हाथ में एक साथ गई। सत्ता के संभालने की ज़िम्मेदारी इन लोगों ने ली, एंटनी, लैपिडस और ऑक्टेवियन। ऑक्टेवियन कौन था? वह जूलियस सीजर का रिश्तेदार था, उसके भाई का पोता था। 27 ईस्वी पूर्व 27 बीसी में ऑक्टेवियस जो है, वह रोम साम्राज्य का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति बन गया। यानी उसने एंटनी लैपिडस को भी पछाड़ कर पूरी सत्ता अपने हाथ में ले ली। और अपना नाम भी उसने एक तरीके से उपाधियों को लेकर अपना नाम बदल दिया, ऑगस्टस और इम्पेरेटर। ऐसी अन्य उपाधियाँ अपने नाम करके उसने लगभग 24 वर्ष तक शासन किया। 27 बीसी से लगातार 24 वर्ष तक शासन करना, यानी बीसी के समाप्त होते होते या एडी एनो डोमिनी ईस्वी के प्रारंभ होते तक लगभग उसने शासन किया। बड़ा लंबा काल था। पर किस रूप में शासन किया? ऑक्टेवियन के नाम से नहीं, बल्कि ऑगस्टस के नाम से, और उसी नाम से वो ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ, ऑगस्टस सीजर। ये जो 24 वर्ष हैं जिसमें ऑगस्टस या ऑक्टेवियन ने शासन किया, ये बड़े शांतिमय काल थे, क्योंकि दासों को एक तरीके से दबा दिया गया था, सैनिक सत्ता पर पूरा नियंत्रण था और साथ ही सेनेट का एक तरीके से अस्तित्व अब नहीं था, उसको तो पूरी अपनी तरफ कर लिया गया था। और ऑगस्टस जूलियस सीजर की तरह ही एक बहुत कुशल शासक था, एक कुशल राजनीतिज्ञ भी था। तो उसने ये उपाधियाँ लेकर ऑगस्टस और इम्परेटर, ऑगस्टस का अर्थ होता है आ, हम कह सकते हैं ऑगस्टस का अर्थ पवित्र और इम्परेटर यानी विजयी सेनापति। तो पवित्र अपने को उसने घोषित किया, पवित्र। और इस प्रकार अपने अपने व्यक्तित्व में एक ऐसी भावना उसने डल, डालने का प्रयास किया जिसे जनता उसको स्वीकार करे, पवित्र। तो पवित्र और साथ ही विजयी सेनापति, इम्परेटर, इस दो नामों से उसने शासन किया। और अंत में जैसा मैंने कहा कि 24 साल का जो लंबा काल इसका था, यह एक तरीके से शांतिपूर्ण काल था। रोमन साम्राज्य के लिए, जो इसके पहले बहुत सैन्य उथल-पुथल और राजनीतिक उथल-पुथल के दौर से गुजर रहा था, अब वो एक तरीके से थम सा गया। ऑगस्टस ने राजनीतिक माहौल को एक स्थायित्व दिया, शांति दी, अमन चैन देने का प्रयास किया। और इसीलिए इस काल को क्या कहते हैं? रोम की शांति का काल, Pax Romana, P A X, Pax Romana या रोम की शांति का काल। ऑगस्टस सीजर के बाद, यानी ईसवी पूर्व से ईसवी आते आते तक एक तरीके से रोम की सभ्यता का पतन प्रारंभ हो गया। और रोम का जो साम्राज्य है, इसके नक्शे को देखें तो इसका जो पश्चिमी भाग है, मेडिटेरेनियन के बीच में यदि हम लाइन खींचे तो जो पश्चिमी भाग है या साम्राज्य को दो भागों में बांटे वर्टिकल लाइन से, तो पश्चिमी भाग जो है वो दो भागों में, वो वो ज़्यादा टूट फूट गया। इस पूरे रोमन साम्राज्य के दो भाग हुए, पश्चिमी भाग और टूटा और टूटा, जबकि पूर्वी भाग जो है वहाँ एक नई सभ्यता, एक नए साम्राज्य का जन्म हुआ और वह था बाइजेंटाइन, बाइजेंटाइन एम्पायर, बाइजेंटाइन साम्राज्य पूर्वी हिस्से में। और पश्चिमी भाग जैसे मैंने कहा उसके कई टुकड़े हो गए। वही हिस्स क्षेत्र जिसमें इटली आता है, जिसमें फ्रांस, इंग्लैंड और स्पेन आदि आदि, सिसिली, ये जो सारे क्षेत्र आते हैं, अफ्रीका का कुछ क्षेत्र, ये इसके कई टुकड़े हुए। और पूर्वी हिस्सा जो है उसमें एक नई संस्कृति आई, नई सभ्यता आई। वहाँ यूनानी सभ्यता भी वहीं थी, उसके बाद रोमन सभ्यता आई और अब वहाँ पे बाइजेंटाइन साम्राज्य आया।
चार सौ छिहत्तर ईस्वी में, चार सौ छिहत्तर ईस्वी में उत्तर से, यूरोप के उत्तरी हिस्से से बहुत से असभ्य आक्रमणकारी आए और रोम पर सतत हमला करते हुए उन्होंने रोम के साम्राज्य को ही समाप्त कर दिया और स्वयं को उसके जो नेता थे, उसके जो लीडर थे, उसका जो नेतृत्व कर रहे थे, उन्होंने अपने को राजा घोषित कर दिया। पर कुल मिला के सात चार सौ छिहत्तर आते आते रोमन सभ्यता समाप्त हो गई और उत्तर यूरोप से आए हुए लोगों का कब्जा इस क्षेत्र में हो गया। पूरे क्षेत्र में नहीं, क्योंकि इसके तो कई टुकड़े हो चुके थे। संक्षिप्त में हमने कुछ सम्राटों के बारे में जाना।